वेलकम दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि deaerator deaerator जो है power plant का एक बहुत मोस्ट पावरफुल पार्ट होता है, एक बहुत ही अहम अंग होता है, जिसके बिना boiler का चलाना संभव नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो उसी पे हम डिस्कस करने वाले हैं और आज हम बात करेंगे कि deaerator को क्यों लगाया जाता है और इसमें कौन-कौन से केमिकल यूज होते हैं। और एक बात मैं आपको बताऊं कि पहले हम सभी जानते थे कि deaerator में एलपी डोजिंग में हम हाइड्रोजन का उपयोग करते थे। हाइड्रोजन का जो प्रयोग करते थे उसमें अभी गवर्नमेंट के रूल के अकॉर्डिंग हाइड्रोजन को बैन कर दिया गया है, क्योंकि एटमॉस्फेयर में आने के बाद ये काफ़ी हार्मफुल केमिकल होता था, इस वजह से गवर्नमेंट ने इसको बैन कर दिया है। तो दोस्तों अब सवाल आता है कि इसकी जगह पे कौन सा केमिकल ले लिया भाई, तो इसी सब्जेक्ट पे हम आज डिस्कस करने वाले हैं और deaerator कैसे काम करता है इस सब्जेक्ट पे थोड़ा सा डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप वीडियो पे नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब कर लें, ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम लाते ही रहते हैं। और दूसरा कि अगर आपके मन में कोई भी किसी भी प्रकार का सवाल हो, क्वेश्चन हो, क्वेरीज हो, तो कमेंट के माध्यम से आप मेरे से पूछ सकते हैं। मैं हर संभव प्रयास करूंगा आपको उन सवालों के जवाब देने का। चलिए दोस्तों, करते हैं वीडियो को शुरू। दोस्तों जैसा कि हम सभी को मालूम है कि deaerator हम ऑक्सीजन को रिमूव करने के लिए लगाते हैं। आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि किसी भी वाटर को अगर हम हीट प्रोवाइड कराते हैं, गर्म करते हैं, तो वो 100 डिग्री टेम्परेचर यानी बॉइलिंग पॉइंट पे जाते के साथ उससे steam रिमूव होना अलग होना चालू हो जाता है, यानी steam जनरेट होना चालू हो जाता है। उस कंडीशन में सम वहाँ पे ये समझ लीजिए कि वो steam के साथ साथ ऑक्सीजन को भी अपने साथ एटमॉस्फेयर में ले जाता है, यानी पानी से ऑक्सीजन को अलग करने का सबसे आसान प्रक्रिया है कि पानी को गर्म कर दो, वो ऑक्सीजन रिमूव हो जाएगा। इसके बावजूद अगर थोड़ी बहुत ऑक्सीजन अगर बच जाती है तो उसको भी तो अलग करना ज़रूरी है। तो इसके लिए ही दोस्तों हम लोग पहले हाइड्रोजन केमिकल का इस्तेमाल करते थे एलपी डोजिंग के रूप में। तो अब तो गवर्नमेंट ने इसको बंद बैन कर दिया है, तो अब क्या करें? जी हाँ दोस्तों, एक केमिकल आया है मार्केट में है लेमोनेक्स। जी हाँ दोस्तों, लेमोनेक्स नाम का एक केमिकल है जिसका इस्तेमाल अभी बहुत कम लोग जानते हैं और बहुत कम जगह पे इसका होता है, लेकिन चालू हो गया है इसका, धीरे धीरे आप लोगों के संज्ञान में आ जाएगा। तो दोस्तों लेमोनेक्स वही काम करता है जो एक हाइड्राजाइन केमिकल करता था ऑक्सीजन को रिमूव करने के लिए।
ठीक है दोस्तों, यहाँ तक तो आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अभी मैं ज़्यादा विशेष बात नहीं करूँगा ए, इस deaerator के इक्विपमेंट्स के ऊपर कि ये लगा होता है वो लगा होता है, क्योंकि ऑलरेडी मैं deaerator के ऊपर एक वीडियो बना चुका हूँ कि वो deaerator के ऊपर कौन-कौन से पार्ट्स लगे होते हैं, कैसे काम करते हैं। हाँ, एक चीज़ मैं और क्लियर करते चलूँ इसमें कि deaerator में दो साइड में लाइन दिए होते हैं, एक ओवरफ्लो का लाइन होता है और एक जो होता है पेजिंग के लिए होता है। पेजिंग मतलब deaerator को चार्ज करने के लिए होता है। दोस्तों, deaerator का इस्तेमाल करने से पहले deaerator को चार्ज करना ज़रूरी है, नहीं तो वाटर के साथ steam का जो एक, एक जगह पे मिलन होगा तो समझ लो एक थर्मल शॉक पैदा करेगा, जिससे बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन होगी। ठीक है दोस्तों, तो इसके लिए पेजिंग एक लाइन होता है जिसकी, जिसका यूज करके हम लोग पहले deaerator को चार्ज करते हैं, एक बॉइलिंग पॉइंट तक उसको वाटर को लेके जाते हैं और उसके बाद फिर charging लाइन को ओपन करते हैं, जिससे कंटिन्यूअस मेरा deaerator चार्ज होते रहता है। हंड्रेड, हंड्रेड ट्वेंटी मतलब हंड्रेड थर्टी के आसपास तक हम इसको चार्ज लेते रहते हैं। तो ये कंडीशन होता है पेजिंग का। पेजिंग का इस्तेमाल हम आज जान गए और deaerator को कैसे चार्ज करते हैं ये भी जान गए, और ऑक्सीजन को रिमूव करने के लिए हम deaerator लगाते हैं ये भी जान गए। अभी किसी दिन हम हाई प्रेशर के ऊपर, एच पी डोजिंग के ऊपर बात करेंगे डिटेल में, H P hard out, phosphate hide out के बारे में भी बात करेंगे। ओके दोस्तों, आज का जो वीडियो था मेरा यहीं तक था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आपको क्या चाहिए प्लीज़ कमेंट करके बताइए, मैं आपके लिए ज़रूर लाऊंगा। वीडियो देखने के लिए, यहाँ तक का सफ़र मेरे साथ करने के लिए आप लोगों का तहे दिल से धन्यवाद है। Thank you.